19 नवंबर 2022 की महत्वपूर्ण खबरों पर चर्चा करेंगे। 19 नवंबर को विश्व शौचालय दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2001 में पहली बार मनाया गया था जब संयुक्त राष्ट्र ने इसकी घोषणा की थी। उसके बाद आज ही के दिन उन्नीस सौ नौ, उन्नीस नवंबर में ही इंदिरा गांधी का जन्म हुआ था, तो इंदिरा गांधी जयंती के रूप में भी इसको मनाया जाता है। Nal Nada until we meet again ये पुस्तक है रस्किन बांड की, तो रस्किन बांड की पुस्तक है इसलिए महत्वपूर्ण है परीक्षाओं की दृष्टि से। Bhopal railway station four star eat right station का प्रमाण पत्र इस स्टेशन को दिया गया। पूर्वी तिमोर जो देश है, आसियान जो संगठन है उसके द्वारा ग्यारहवें सदस्य के रूप में शामिल करने के लिए सैद्धांतिक रूप से स्वीकृति मिल गई है, अर्थात बहुत जल्द ग्यारहवें सदस्य के रूप में यह जुड़ जाएगा। हालाँकि 2011 में ही पूर्वी तिमोर ने इसमें शामिल होने के लिए आवेदन किया था। वर्तमान में 10 सदस्य देश हैं आसियान के। ब्रिटेन में कबड्डी विश्व कप 2025 आयोजित होगा। इसके साथ ही एशिया के बाहर पहली बार ऐसा अवसर होगा जब ये आयोजन होगा। भारत बाजरा का वैश्विक उत्पादन में नंबर वन पे है, लेकिन ये परसेंटेज जो आया है, आंकड़ा जो आया है एफएओ का, वो याद रखिएगा इकतालीस प्रतिशत कुल हिस्सा है बाजरे के उत्पादन में विश्व में अगर भारत का देखा जाए तो। शाहरुख खान को ग्लोबल आइकन अवार्ड 2022 से पुरस्कृत किया जा रहा है। अरुणाचल प्रदेश में दुनिया की पहली, ध्यान रखिएगा, दुनिया की पहली ड्रोन मध्यस्थता पशुधन टीकाकरण सेवा लॉन्च किया गया है। कहाँ? अरुणाचल प्रदेश में। हल्द्वानी उत्तराखंड में भारत की पहली astro park cum science city ये विकसित की जा रही है। कहाँ पे? हल्द्वानी उत्तराखंड में। राजीव कुमार मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं भारत सरकार, भारत निर्वाचन आयोग में। इनको नेपाल में जो होने वाले चुनाव है उसके लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक बनने के लिए आमंत्रित किया गया है। चर्चा में इसलिए यहाँ पे जिक्र कर दिया। हल्द्वानी ये भी उत्तरा, आपको अभी चर्चा की उत्तराखंड में है। ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, अति महत्वपूर्ण है, मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है किसी भी परीक्षा के लिए। उत्तराखंड हाईकोर्ट जो कि अभी तक नैनीताल में था, उसको शिफ्ट करने का फैसला कर लिया गया है, कैबिनेट के द्वारा मुहर लगा दी गई है। ये हल्द्वानी ट्रांसफर होगा, मतलब अब उत्तराखंड हाईकोर्ट नैनीताल में न होकर के हल्द्वानी में होगा। आइजॉल मिजोरम में अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट का आयोजन हुआ। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।